आज की व्याख्यान में ध्यान व्यावसायिक पाठ्यक्रमों पर होगा, जिसे वोकेशनल कोर्सेज भी कहते हैं। वोकेशनल एजुकेशन की परिभाषा, उसके लाभ और उसके प्रवेश नियम, यह तीन भागों में ये व्याख्यान बटा है। एक बार जब आप अपनी स्कूली शिक्षा पूरी कर लेंगे तो हर कोई आपसे उनका पसंदीदा सवाल पूछेगा, आपकी करियर संबंध में आगे की क्या योजनाएँ हैं, साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स? और यदि आप आर्ट्स या कॉमर्स कहते हैं तो बातचीत अक्सर वही समाप्त हो जाती है। अब यदि आप विज्ञान कहते हैं तो अगला प्रश्न यह दागा जाता है, क्या आप इंजीनियरिंग या मेडिकल प्रवेश इच्छुक हैं? यह आमतौर पर माना जाता है कि यदि आप एक डॉक्टर या इंजीनियर हैं तो ही आप सम्मान और पैसा कमा सकते हैं। अंकल या आंटी जो आपसे ये सवाल पूछ रहे हैं, वे आपकी योग्यता यानी आपकी एप्टीट्यूड और आपकी पसंद के बारे में नहीं सोच रहे हैं। साथ ही और भी चीज़ें जैसे शिक्षा की लागत तथा उसे भरने में हमारा सामर्थ्य, करियर और रोज़गार में सफलता के बारे में नहीं सोच रहे हैं। हम में से हर किसी को केवल इन्हीं करियर को अपनाने का झुकाव नहीं होगा। साथ ही 16 साल की उम्र में आप नहीं तय कर पाते हैं कि क्या सही है। कभी-कभी आप एक ऐसे कोर्स में प्रवेश करते हैं जो आपके दोस्त कर रहे हैं। ऐसी सूरत में आप अंधा अनुसरण करते हो। जब आप बीएससी, बीकॉम या बीए जैसी डिग्री अर्जित करते हैं, जिसके बाद शायद ही आपको सीधे कोई नौकरी का अवसर खुले, क्योंकि इन कोर्स दरमियान आपका कोई विशेष कौशल सेट विकसित नहीं किया जाता। अगर हम शिक्षा के बाद नौकरी या व्यवसाय में धनार्जन की बात करें तो 15 साल की शिक्षा के अंत में आप पूरी तरह से नुकसान में हैं। ऐसी सूरत में नुकसान पूरा करने के लिए आप कोई प्रमाण पत्र या डिप्लोमा पाठ्यक्रम ढूंढना शुरू कर देते हैं जो आपको नौकरी दे सके या व्यवसाय करने को तैयार कर सके। चलो इस पृष्ठभूमि के साथ अब हम व्यावसायिक पाठ्यक्रमों यानी वोकेशनल एजुकेशन के बारे में बात करेंगे, जैसे इंटीरियर डिज़ाइनर, ज्वेलरी या dress designer, food technologist, office administrator या इलेक्ट्रॉनिक डिप्लोमा टेक्नीशियन या फिर लैब टेक्नीशियन, नेत्र टेक्नीशियन, फार्मासिस्ट जैसे कोर्स। तो चलो इस वार्तालाप को और सरल बनाते हैं। जब आप व्यावसायिक पाठ्यक्रम वोकेशनल कोर्सेज के लिए प्रवेश लेते हैं, आप प्रवेश के स्तर यानी बारहवीं या दसवीं में आधार पर दो या तीन वर्षों में डिप्लोमा अर्जित कर लेंगे या चार साल में डिग्री। इनमें से डिप्लोमा पाठ्यक्रम पॉलिटेक्निक कॉलेजों में आयोजित किए जाते हैं, जो आमतौर पर एआईसीटीई की मंजूरी वाले कॉलेज होते हैं। और यदि उन्हें सरकार से सहायता प्राप्त है तो इन कोर्स की फ़ीस बहुत सस्ती है, जो किसी साधारण प्राइवेट स्कूल से भी कम है। डिप्लोमा पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने के लिए किसी प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने की आवश्यकता नहीं है। आपके बारहवीं या दसवीं में प्राप्त अंक ऐसा करने में आपकी मदद करेंगे। प्रवेश आवेदन करने के लिए 35% प्राप्त विद्यार्थी पात्र है, लेकिन आपका प्रवेश उपलब्ध सीटों की संख्या पर निर्भर है। एक डिप्लोमा आपको शीघ्र रोजगार, 18 वर्ष की आयु तक आर्थिक स्वतंत्रता, अच्छा कौशल सेट, आत्मसम्मान और आत्मविश्वास प्राप्त करने की मदद करेगा। अन्य पाठ्यक्रमों जहां आपको निर्धारित वर्षों के लिए कॉलेज में रहने की आवश्यकता होती है, जैसे डिग्री प्राप्त करने के लिए तीन वर्ष, और किसी कारण से आप अगर बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं, तब आपकी योग्यता अपडेट नहीं की जाएगी, वह बारहवीं की ही रह जाएगी। इसके विपरीत वोकेशनल कोर्स आपको मल्टीपल एंट्री और एग्ज़िट भी ऑफ़र करते हैं। यदि आप वोकेशनल कोर्स में हैं और आप पढ़ाई पहले साल बाद किसी कारण छोड़ देते हैं, तो आप सर्टिफिकेट या दो साल बाद छोड़ने पर डिप्लोमा, वही तीसरे साल छोड़ने पर आपके पास एडवांस डिप्लोमा होता है। व्यावसायिक पाठ्यक्रम कौशल विकास और रोज़गार पर केंद्रित होते हैं। आपको आमतौर पर पूरे कोर्स के दौरान विभिन्न नौकरी की भूमिकाओं के लिए तैयार किया जाता है। चलिए हम आपको यही समझाते हैं। मान लीजिए कि एक योग्य लड़का या लड़की विनम्र परिवार से है और वह सभी वर्षों की फीस नहीं दे सकता है। इन हालात में वह प्रथम वर्ष पूरा कर सकता है और नौकरी करने के लिए कॉलेज से बाहर निकल सकता है, अपने अध्ययन के लिए धन जुटा सकता है और दूसरे वर्ष में वापस आकर अपने अधूरे अध्ययन को पूरा कर सकता है। चलिए हम आपको यही समझाते हैं। मान लीजिए कि एक योग्य लड़का या लड़की गरीब परिवार से है और वह सभी वर्षों की कोर्स फीस नहीं भर सकता है। इस सूरत यह प्रथम वर्ष या जब तक फीस भर सकता है तब तक पूरा करता है और फिर फीस न भर पाने की सूरत में पढ़ाई छोड़ नौकरी पाने के लिए बाहर निकल सकता है।
अपने अध्ययन के लिए धन जुटा लेने के पश्चात फिर दूसरे वर्ष वापस आकर वो अपने अधूरे अध्ययन को पूरा कर सकता है। वोकेशनल कोर्स के अंत में विद्यार्थी को दोहरी मान्यता प्राप्त होती है, यानी विश्वविद्यालय से एक और दूसरी सेक्टर कौशल परिषद के प्रमाण पत्र से। वोकेशनल कोर्स कॉलेज में इंडस्ट्री के साथ चलाए जाते हैं। एक छात्र को कॉलेज की पढ़ाई के अलावा नौकरी प्रशिक्षण, अप्रेंटिसशिप या इंटर्नशिप के लिए इंडस्ट्री में भेजा जाता है, जहां उसे अपनी शिक्षा के लिए धन अर्जित करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। आज हम आपको वोकेशनल कोर्सेस में पैरामेडिकल कोर्सेज की जानकारी देने की कोशिश करेंगे। पहला, चिकित्सा प्रयोगशाला तकनीशियन, मेडिकल लैब टेक्नीशियन, नेत्र संबंधी या ऑप्टोमेट्री टेक्नीशियन, एक्सरे या रेडियोलॉजी सहायक technician, MRI technician, dental hygienist technician, pharmacist. आइए शुरुआत करते हैं मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी से। चिकित्सा प्रयोगशाला प्रौद्योगिका या मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी, जिसे अधिकतर लोग डीएमएलटी के नाम से जानते हैं, यह विज्ञान की एक शाखा है जो प्रयोगशाला परीक्षणों का उपयोग कर रोगों के निदान, उपचार और रोकथाम से संबंधित है। इसमें ऊतकों, टिश्यू और रक्त सहित शरीर के अन्य तरल पदार्थों का विश्लेषण शामिल है। अगर आप मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के काम की बात करें तो ये अपने अधिकांश समय यह कार्य करते हैं, जैसे कि प्रयोगशाला के उपकरणों का उपयोग कर मानव ऊतकों या अन्य नमूनों की स्लाइड तैयार करना। ये रक्त परीक्षण और रक्त टाइपिंग जैसे कार्य भी करते हैं। भारत में डिप्लोमा एमएलटी दसवीं और बारहवीं के बाद उपलब्ध है। दसवीं के बाद तीन साल और बारहवीं के बाद दो साल की अवधि इसे पूरा करने में लगती है। यदि आपने डिप्लोमा अर्जित कर लिया है तो आपको डिग्री कोर्स बीएमएलटी में सीधे दूसरे वर्ष में प्रवेश मिल सकता है।
भारत में कुछ विश्वविद्यालय डिग्री पाठ्यक्रम के लिए दुरुस्त शिक्षा प्रदान करते हैं और इसीलिए एक उम्मीदवार पढ़ाई के दौरान कमा भी सकता है। ऐसी सूरत में व्याख्यान और प्रैक्टिकल रविवार को निर्धारित रहते हैं। जो विषय डीएमएलटी के दरमियान आपको पढ़ाए जाते हैं, वे कुछ इस प्रकार है, जैसे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, जिसमें किसी अंग की संरचना और सामान्य कार्य सिखाए जाते हैं। दूसरा विषय जैसे बायोकेमिस्ट्री है, जो डॉक्टर को पोलियो, मधुमेह आदि के निदान और उनकी निगरानी में मदद करता है। और एक विषय क्लिनिकल पैथोलॉजी, जो मूत्र, मल, थूक आदि के नियमित विश्लेषण में मदद करता है। और एक विषय कृमि संक्रमण या वर्म इन्फेक्शन, टीबी के निदान में एक डॉक्टर की मदद करता है, ताकि एक मरीज़ का इलाज और निगरानी की जा सके। आगे और कुछ विषय को जानते हैं, जैसे हेमेटोलॉजी, जिसमें नियमित रक्त परीक्षण किए जाते हैं, जो डॉक्टर को इलाज और उसके प्रबंधन के लिए मदद करते हैं। एनीमिया का पता लगाने के लिए या सर्जरी के मामले में ब्लीडिंग टाइम और क्लॉटिंग टाइम का पता लगाने के लिए। इसके साथ ही ब्लड बैंकिंग अभी तक पढ़ाया जाने वाला और एक महत्वपूर्ण विषय है, जहां छात्रों को ब्लड और आर एच टाइपिंग और उसका मिलान सिखाया जाता है। इसके अलावा माइक्रोबायोलॉजी, जो बीमारी से जुड़े बैक्टीरिया, वायरस की पहचान करना सिखाती है और डॉक्टर को यह पता लगाने में मदद करती है कि बीमारी के इलाज के लिए कौन सी दवा का प्रभावी ढंग से इस्तेमाल किया जा सकता है। सीरोलॉजी या सीरम का अध्ययन भी इसमें सिखाया जाता है ताकि टाइफॉइड, डेंगू आदि का निदान किया जा सके। हिस्टोपैथोलॉजी एक अन्य महत्वपूर्ण विषय है जो ऊतकों के अध्ययन में संबंधित है, जो डॉक्टरों को विभिन्न प्रकार के ट्यूमर और कैंसर के निदान में मदद करता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि छात्रों को फेलोबॉमी यानी शीरा, जिसे हम वेन्स कहते हैं, में से रक्त एकत्र करने में दक्ष होना चाहिए। इसलिए आपको डीएमएलटी कार्यक्रम के लिए एक ऐसे कॉलेज में प्रवेश लेना चाहिए जहां कम से कम 20 सप्ताह के लिए अस्पतालों और बड़ी प्रयोगशालाओं में नौकरी प्रशिक्षण शामिल होता है।
जो उम्मीदवार को वास्तविक जीवन जैसी स्थिति में रहने की मदद करता है। कोर्स पूरा करने के बाद छात्र अस्पतालों और प्रयोगशालाओं में phlebotomist, medical technologist, blood bank technician के रूप में करियर शुरू कर सकते हैं। पर्याप्त अनुभव के पश्चात एक चिकित्सा प्रयोगशाला टेक्नीशियन प्रयोगशालाओं और अस्पतालों में पर्यवेक्षी पदों के लिए आवेदन कर सकता है। पर्यवेक्षक पद जैसे प्रयोगशाला प्रबंधक, अस्पताल आउटरीच समन्वयक, प्रयोगशाला सूचना प्रणाली विश्लेषक, सलाहकार, स्वास्थ्य देखभाल प्रशासक और शैक्षिक सलाहकार इत्यादि। हम आपके साथ इस पाठ्यक्रम की पेशकश करने वाले भारत के कुछ कॉलेजों और संस्थाओं के नाम साझा करेंगे। याद रखें कि ये सभी पूर्णकालिक या फुल टाइम पाठ्यक्रम है। पीवी पॉलीटेक्निक एसएनडीटी महिला विश्वविद्यालय, मुंबई। इस कॉलेज में सिर्फ छात्राएं ही प्रवेश ले सकती है। दसवीं के बाद तीन साल का यह इकलौता डिप्लोमा कोर्स है। डीएवी कॉलेज और पीजीआईएमआईआर चंडीगढ़ और NIMS college of paramedical technology Jaipur में बारहवीं के बाद डिप्लोमा कोर्स और यह दो साल की अवधि के कोर्स है। भारत में ऑप्थेल्मिक टेक्नोलॉजी कोर्स में डिप्लोमा दसवीं और बारहवीं के बाद उपलब्ध है। दसवीं के बाद तीन साल और बारहवीं के बाद दो साल की अवधि का डिप्लोमा कोर्स है। यदि आपने डिप्लोमा अर्जित कर लिया है तो आपको degree course bachelor in vocational optometry के सीधी दूसरी वर्ष में प्रवेश ले सकते हैं। ऑप्टोमेट्री में मुख्य रूप से पढ़ाए जाने वाले विषय ऑक्यूलर यानी विशेष रूप से आँख के संबंधित एनाटॉमी, ऑक्यूलर फिजियोलॉजी, प्रकाश संबंधित भौतिकी, साथ ही optics, basic pharmacology, dispensing optics, optometry instruments, community optometry, basis orthoptics है। भेंगापन, ऑप्टोमेट्री अभ्यास, दृश्य प्रकाशिका, नेत्र रोगों में सुधार लाने के लिए ऑप्टोमेट्री टेक्नीशियन मुख्य रूप से सहभागी होते हैं। प्रशिक्षित ऑप्टोमेट्रिस्ट या ऑप्थाल्मिक टेक्नोलॉजिस्ट नेत्र देखभाल अस्पतालों, ऑप्टिकल दुकानों, नेत्र क्लिनिकों, अस्पताल प्रशासन, सामुदायिक स्वास्थ्य देखभाल केंद्र में नेत्र सहायक, नर्स, तकनीशियन और ऑप्टोमेट्री सहायक के रूप में काम कर सकते हैं। इसके अलावा वे अपनी आउटलेट खोल सकते हैं जो मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट जैसे अन्य लोगों को रोज़गार भी दे सकते हैं। हम आपके साथ इस पाठ्यक्रम में पेशकश करने वाले भारत में कुछ कॉलेजों और संस्थाओं के नाम साझा करेंगे। याद रखें कि ये सभी पूर्णकालिक पाठ्यक्रम हैं। P V polytechnic, S N D T महिला विश्वविद्यालय मुंबई। इस कॉलेज में सिर्फ छात्राएं ही प्रवेश कर सकती हैं। दसवीं के बाद तीन साल का यह इकलौता डिप्लोमा है। C M S C Vellore, D A V college और P G I M S R Chandigarh और N I M S college of paramedical technology Jaipur में बारहवीं के बाद डिप्लोमा कोर्स और दो साल की अवधि है। X ray technology, M R I technology, dental hygienist और फार्मेसी जैसे कोर्स बारहवीं की साइंस के बाद ही किए जा सकते हैं और इनकी अवधि दो साल है। आइए अब आपको डिप्लोमा इन एक्सरे तकनीक के बारे में जानकारी देते हैं। इस पाठ्यक्रम में पढ़ाए जाने वाले विषय मानव शरीर रचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान, रेडियोग्राफिक तकनीक और डायग्नोस्टिक, रेडियोग्राफी, रोगी देखभाल और अस्पताल अभ्यास, रेडियोग्राफी की मूल बातें, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी यानी ECG, radio diagnostic result correlation, clinical haematology, chemistry और urinalysis, radiographic and diagnostic radiography, radiographic image acquisition और बेसिक फिजिक्स है। एक्सरे टेक्नोलॉजी स्थानक या एक्सरे टेक्नीशियन में डिप्लोमा के करियर विकल्प और नौकरी की संभावनाएं बहुत अधिक है। स्वास्थ्य उद्योग के तेज़ी से विकास के साथ बढ़ती जा रही है।
वर्तमान में इस क्षेत्र में कुशल और योग्य एक्सरे तकनीशियनों की संख्या में कमी है। इसीलिए एक्सरे टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा करने से आपको रेडियोग्राफी के क्षेत्र में करियर बनाने की मदद मिल सकती है। भारत में एक्सरे टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा के बाद रोज़गार के कुछ अवसर यहाँ दिए गए हैं। कोई भी सरकारी और निजी अस्पतालों, सरकारी और निजी चिकित्सा प्रयोगशालाओं, एक्सरे प्रयोगशालाओं और आउट पेशेंट देखभाल केंद्रों में भी काम कर सकते हैं। इस पाठ्यक्रम की पेशकश करने वाले संस्थान P G I E M R Chandigarh T M U है, मुरादाबाद और और N M C H Patna. M R I का क्या मतलब है? सीटी स्कैन या एक्सरे के साथ आज हमें यह शब्द अक्सर सुनाई देते हैं। एम आर आई, जिसे मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग कहते हैं। एम आर आई स्कैन मानव शरीर के आंतरिक अंगों की छवियों को उत्पन्न करने के लिए चुंबकीय और रेडियो आवृत्ति तरंगों का उपयोग करता है। सीटी स्कैन या एक्सरे से यह संभव नहीं है, इसीलिए एमआरआई स्कैन का उपयोग मस्कुलोस्केलेटल समस्याओं और चोटों, मस्तिष्क की बीमारियों, हड्डियों की बीमारियों, कोमल ऊतकों की बीमारियों, ईएनटी बीमारियों और संवहनी रोगों जैसे स्थितियों एवं उनके निदान के लिए किया जाता है। इस पाठ्यक्रम में पढ़ाई जाने वाले विषय मैग्नेटिक रेजोनेंस की बुनियादी सिद्धांत, एमआर पल्स सीक्वेंस, मानव शरीर पर जैविक प्रभाव एमआर और एक्सरे और एमआर कॉइल और अन्य है। एमआरआई तकनीशियन के कार्य है जैसे एमआरआई स्कैन के लिए रोगी को तैयार करना, रोगी को निर्देश देना, एमआरआई स्कैनर स्थापित करना, एमआरआई स्कैनर मापदंडों को समायोजित करना, स्कैन के लिए रोगी की स्थिति बनाना, स्कैनर को संचालित करना, नियंत्रण और या सॉफ्टवेयर को संभालना, स्कैन की गई छवियों और परिणामों को रिकॉर्ड करें और आवश्यक सुरक्षा सावधानियों और निर्देशों का पालन करें। कोई भी सरकारी और निजी अस्पतालों, सरकारी और निजी चिकित्सा प्रयोगशालाओं, एमआरआई स्कैन केंद्रों में काम कर सकता है। यहाँ कुछ कॉलेजों की सूची दी गई है जो इस पाठ्यक्रम की पेशकश करते हैं। AIIMS Delhi, CMC Vellore, AFMC Pune और जिपमर पुडुचेरी। अब बारी है आपको कोर्स डेंटल हाइजीनिस्ट के बारे में जानकारी देने की। डेंटल हाइजीनिस्ट की प्राथमिक भूमिका मौखिक रोगों को रोकने और उनका इलाज करने की है। यह समग्र स्वास्थ्य को बनाने रखने के लिए महत्वपूर्ण है। वे मरीजों के दांत साफ करते हैं और क्षति मसूड़ों की सूजन और अन्य बीमारियों के संकेतों के लिए उनके मुंह की जांच करते हैं। वे मरीजों के दांत साफ करते हैं और क्षति मसूड़ों की सूजन और अन्य बीमारियों के संकेतों के लिए उनके मुंह की जांच करते हैं। साथ ही डेंटल हाइजीनिस्ट मरीजों को अच्छे मौखिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के तरीके सिखाते हैं। इस कोर्स में पढ़ाए जाने वाले विषय जनरल और डेंटल एनाटॉमी और physiology, pharmacology, dental health education, dental hygiene and oral prophylaxis, dental radiology, dental materials, preventive dentistry, community public health dentistry, dental ethics and jurisprudence और कंप्यूटर का बुनियादी ज्ञान है। Dental clinic, private clinic,
Commercial.
laboratory, सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी में डेंटल हाइजीनिस्ट या असिस्टेंट के रूप में इस कोर्स को सफलतापूर्ण करने के बाद आप काम कर सकते हैं। यहाँ कुछ कॉलेज हैं जहाँ से आप इस कोर्स को कर सकते हैं, जैसे Indraprastha dental college Ghaziabad, Uttaranchal dental and medical research institute Dehradun, A B Shetty memorial institute of dental sciences Mangalore. Pharmacy वह शब्द है जिसे आपने अक्सर सुना है। आप जानते हैं कि फार्मेसी यह स्थान है जहां आप डॉक्टर के पर्चे के साथ या बिना प्रिस्क्रिप्शन के दवा खरीदने जाते हैं। क्रोसिन जैसी दवाओं को डॉक्टर के पर्चे की आवश्यकता नहीं होती। जो व्यक्ति नुस्खे को पढ़ सकता है और उसके अनुसार आपको दवा देता है और साथ ही आपको बताता है कि दवा कैसे लेना है। कभी-कभी आप अपने परिवार के डॉक्टर के पास जाते हैं और वह आपको एक दवा लिखते हैं और वहाँ एक व्यक्ति एक फॉर्मूला तैयार करता है और आपको देता है। तो आप व्यक्ति की भूमिका के बारे में क्या समझते हैं? वह वह है जो दवाएं तैयार कर सकता है और वितरित कर सकता है। यह भी फार्मासिस्ट का काम है। यह डिप्लोमा फार्मासिस्ट भी हो सकता है। फार्मासिस्ट का कर्तव्य दवाओं के सुरक्षित और प्रभावी उपयोग को सुनिश्चित करना है। यह स्वास्थ्य विज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा है। बारहवीं विज्ञान पास करने के अलावा इस कोर्स की योग्यता यह भी जांचती है कि आपने भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और गणित का विकल्प चुना है या नहीं। भौतिकी को जानना होगा क्योंकि प्रकाश आदि के सिद्धांत के आधार पर बहुत सारे उपकरणों का उपयोग किया जाता है। रसायन विज्ञान दवा संरचना को समझने के लिए एक मुख्य विषय बन जाता है। खुराक की गणना करने के लिए गणित और मानव शरीर रचना विज्ञान और शरीर विज्ञान के लिए जीव विज्ञान एक आधार बनाता है। वनस्पति विज्ञान औषधि, पौधों और उपयोग को समझने में मदद करता है। फार्मेसी में पढ़ाए जाने वाले विषय मानव शरीर रचना विज्ञान और शरीर विज्ञान है, जिनमें पैथोफिजियोलॉजी शामिल है, यानी किसी दवा का ऊतक टिश्यू पर क्या प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। कार्बोनिक, अकार्बनिक, भौतिक, विश्लेषणात्मक और औषधीय रसायन विज्ञान सहित फार्मास्यूटिकल रसायन विज्ञान है। एक फार्मासिस्ट यानी फार्मेसी में डिप्लोमा ग्रेजुएट, कम्युनिटी फार्मासिस्ट, अस्पताल फार्मासिस्ट, प्राथमिक देखभाल फार्मासिस्ट के रूप में काम कर सकता है। क्लिनिकल परीक्षण मिलिट्री फार्मासिस्ट में सहायता कर सकता है और अपना फार्मेसी आउटलेट स्थापित कर सकता है। यह पाठ्यक्रम किन कॉलेजों में दिया जाता है उसके विषय में तो government polytechnic Srinagar, Garhwal, S K I M S Srinagar, government medical college Srinagar Kashmir, Mumbai Maharashtra में एस एन डी टी महिला विश्वविद्यालय केवल लड़कियों के लिए। यह हमारी ओर से उपलब्ध पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों की जानकारी का एक छोटा सा गुलदस्ता जो पैरामेडिकल के बारे में जागरूकता पैदा करने का एक छोटा सा प्रयास है। प्रत्येक पाठ्यक्रम की अपनी विशिष्टता होती है, लेकिन प्रत्येक पाठ्यक्रम मानवता की सेवा करने में आपकी सहायता करता है। सबसे महत्वपूर्ण बात, कभी भी निराश न हो कि आपने कम अंक प्राप्त किए हैं। आपके पास हमेशा आगे अध्ययन करने का अवसर होगा। इसे टैप करने के लिए आपको सिर्फ अपनी आंखें और कान खुले रखने होंगे। वही करे जो आपका दिल आपसे कहता है। इसे अपना सर्वश्रेष्ठ शॉट दे और आपके लिए ढेर सारे अवसर अवश्य खुलेंगे। आप सभी को आपकी भविष्य के करियर के लिए।